सो हेई गाइस कैसे हो आप सभी लोग स्वागत है आपका मुवीजिंग चानल में आज हम बात करने वाले हैं कॉंस्टन्टीन दहाउस ऑफ मिस्टरी फिल्म के बारे में जहां दोस्तों फाइनली यह फिल्म रिलीज हो चुकी है एक्च्वल में फिल्म नहीं शॉट्स बोलें है और एक बात दोस्तों कि दीसी की बाकी शॉट्स की तरह या फिर बाकी मूवी की तरह आप इसको जज्ज मत करना एक नॉर्मल कॉंस्टन्टीन की मूवी है उस टाइप में ही आप जच करो क्योंकि एक अमेजिंग मिस्ट्री तो है इस पूरे शॉट के टाइम में जो कि ह से लूप इस शॉट में भी हमें देखने को मिलते हैं जो कि हमारा सिर चक्राने के लिए कामियाब भी होते हैं तो चलिए आईए मिल के करते हैं कॉंस्टन्टीन हाउस ऑफ मिस्ट्री का पूरा एक्स्प्लेनेशन तो लेट्स बेगिन कारणी शुरू होती है अपोकलिक्स वार के तुरंद बाद यहाँ पर अभी जॉन कॉंस्टन्टीन बात कर रहा है कि अभी कोई होप बची ही नहीं है हमारे अपोकलिक्स वार के बाद दुनिया इस तरह से तबाह हो चुकी है कि स्ट्रीट पे बाडिस पड़ी हुई है दो गए मगर सब लोगोंने किसी ना किसी को खोया है जिस तरह से मैंने भी जटाना को खोया है जो की इस पूरी जंख का जिम्मेदार भी है और यह इस तरह से जखम दिये हुए है कि टाइम भी आ जाए इसमें टाइम भी लग जाए फिर भी ये भर के नहीं आएंगे इसी के बीच जॉन को आता है एक आइडिया जहाँ पर यह सारे लोग अभी दुखी में है फिर भी उसको एक आइडिया आता है जो कि फ्लैश को फ्लैश पॉइंट करने पे लिए मजबूर कर देता है जहाँ पर वो फ चीज़े हैं यह मैं खुद मेरे बल्बूते पर करूंगा और मैं ही इसी में नजर रखूंगा चाहे जिसके लिए मुझे कुछ भी कीमत देनी पड़े वो चुकाने के लिए मैं रेडी हूँ और इसी नोट पे फ्लैश भागता है अपनी स्पीड़ फोर्स सी मदद से जो क कितना जादा नुकसान मुझे इसका जेलना पड़ेगा फिर आता है शॉट का लोगो इसके बाद यह उठता है एक घर के अंदर जहाँ पर बहुत सारे डोर्स हमें देखने को मिल रहे है जिस भी डोर से वो जाता है उसमें कुछ ना कुछ मिस्ट्री भरी पोड़ी है जिस बढ़ता है एक दूसरे कमरे में देखता है जहाँ पर बहुत ज़्यादा सीडियो का जंजाल हमें नजर आता है जो कि एक दूसरे से कनेक्टेड होती है तो जॉन यह रास्ताना चुनते होए वह एक अलग डोर के पास पहुच जाता है जैसे ही वह डोर उपन करता है तो उ सामने से आ जाती है जहाँ वह कहती है कि आज का दिन है तुम्हारा रात का फैमिली और फ्रेंड्स के साथ बिताने का जहाँ वह बात कर रहे थी जॉन से तभी जॉन कहता है कि मुझे ऐसा रग रहा था कि तुम मर चुकी हो जहाँ जटाना कहती है हसके कि मैं मरी नहीं जिन दोनों का नाम है डेला और जैक फिर वो बच्चों को बताता है कि मुझे किस कर लो और चले जाओ बैड़ पर सोने के लिए मैं तुम्हें सुलाओंगा जहां वो दोनों को गोद में लेता है और जाने लगता है लेकिन तभी जैक बहुत ही जोर-जोर से खासने लगता है इस वज़े से जैक को सोने के लिए वो सोफे पे जग देता है और जी को कहता है कि जाके पानी ले आओ जैसे ही जान जैक को पानी पिलाने वाला होता है तभी वो खासके मर जाता है जिसके मुझे खून भी बैते वे नजर आता है ये देखकर बहुत सारे लोग वहां के गुलाना चीए जल से जल पर तभी जेसन को भी खासी चालू हो जाती है और देखते ही देखते रूम के अंदर के सारे लोग खासने लग जाते है और एके करके साब लोग मर जाते है उसमें जटाना भी शामिल होती है सिप जॉन जिन्दा रहता है जहां वो मदद के लिए गा फिर बच्चे हैं तो वह बच्चों की तरप देखता है। हो convert हो चुके है जो बोल रहे है कि तुम यही deserve करते हो और वो john पर attack कर देते हैं फिर सभी members demons में convert हो जाते हैं और कहते है happy birthday john और john पर झपटा मारते हैं और उसको खाने लग जाते हैं इसके बाद john फिर से उठता है अब वो खुद को उसी जगह पर पाता है जैसे movie के start में हमने देखा है कि house of mystery के अंदर वो खड़ा हुआ है और आजो बाजो डोर से अब फिर से एक एक डोर धूनने लगता है और फिर last में एक डोर के अंदर जाता है जहाप और उसके दो ताश केलते हुए नजर आते है तो उनको भी यह join कर लेता है फिर वो पत्ते उठाता है और फिर यह सारे लोग गप्पे लड़ा रहे है जॉन हसरा है इसी के बीच उसकी पत्तों पे नजर जाती है तो पत्तों के जो आकड़े है वो अलग से शेप ले लेते है जो कि जॉन का एक्च्वल में माजिकल शेप है वो हमें सिंबॉल वहाँ पर नजर आता है यहापर उसके दोस्तों की आवाज आती है कि क्या तुम्ह गलत पत्ते मिल गए है तो वो देखता है सामने दोस्तों की तरफ तो फिर से डीमन्स में कनवर्ट हो चुके है उन्हीं में से एक हम एट्रिगन को भी यहापर देख सकते हैं सीधा तलवार उठाता है और जॉन का हाथ काड़ देता है फिर जॉन तडपके उठता है तो जै जाने लगता है वो डिरेक्ली ना जाते हुए उसके गैजट्स का यूज कर रहा है जो कि एक ग्लास होता है जिसकी मदद से उसको डेविल देखने को मिलते है उसकी मदद से वो देखता है और आगे बढ़ता है अब वो मैजिकल पावर्स की इस्तमाल करते हुए आगे बढ स्थाना को किस करता है और कपड़े उतारने लगता है फिर उतार के उसके उपर चड़ जाता है बैड़ के ऊपर उसके बाद वह कहता है जैता कि हमें तो बच्चे कर दिया है कि आप Всем ना कर तो सोचा फिर भी जॉन कहता है कि क्यूँ हमें बच्चे क्यों नहीं है जैक और डेली नाम के जहापर जटाना हस देती है फिर वो बाते ही कर रहा है यहाँ पर इनका रंगा-रंग कारे करम चालू हो रहा है तब ही वो बाते करते करते रूपता नहीं है तो ये जो जटाना है ये डीमन में कनवर्ट हो जाती है और कहती है कि तुम तुमारा दिमाग शांद क्यों नहीं रखते हो एक जगा पर ना कहके उसकी मुंडी क्रॉस कर देती है फिर से अपना जॉन उठता है उसी जगा पर जहापर हाउस के अंदर उठता है वो और देख रहा है कि उदर उदर दोर सी डोर से तो वो एक डोर खोल भी रहा होता है अब जॉन को पता चल चुका है कि भई ये mystery से भरा हुआ पूरा घर है तो यहां से मुझे भागना चाहिए तो वो इधर-उधर भागता है, doors खोलता है, फिर उसी जगा आजाता है इधर-उधर से फिर भागता है, फिर उसी जगा आजाता है फिर वो सोचता है कि stairs से भाग लेते हैं तो stairs के door के अंदर जाता है और stairs से भागने लगता है और आखिर कार वो main door तक पहुँच जाता है और फिर एक lamp का use करके वो एक window को फोड ने लगता है ताकि वो वा से भाग सके जैसे ही वो wall break करता है वो जो glass break करता है तो उसके पीछे actual में वाली है ना कि कोई window है फिर अब वो magic का इस्तमाल करके उस door को फोड देता है और भार आने के बाद वो देखता है कि वो एक अंजानी सुनसान जगा पर है जहां पर कुछ भी नहीं है बस पेड़ फोदे हैं जो कि सुके हुए है और उसके बाहर वो भाग निकलता है करता है इस magic में वो कहता है कि मुझे याद दिलाओ कि मैं यहां पर कैसे आया था उसे दिखता है कि वो एक अलगी ब्रह्मान की छोर पर पहुच चुका है जहां पर उसे कुछ ना कुछ द्रीखने को मिल रहा है लेकिन तब ही उसके जहटाना वहां से बाहर निकाल लेती है कि कहती है कि come back to bed जॉन और इतना कहके ही उसके उपर जपटा मार देती है जॉन फिर से नीन से उठता है उसी घर के अंदर अब वो सब के सामने बैटा हुआ है ये सारे लोग लंच कर रहे है जहां पर उसके दोस्त लोग कॉमेडी करते हुए नजर आते है फिर वहां से जो की आवाज देता है जान को अब जान पानी ढूंड रहा है लेकिन उसे कही कर दो तो दूर फेक दो जहांपर उसे कहता है अगर इस उनिवर्स का पास चेंच करना है तो ये कुछ खाने वाली बात नहीं है इससे बहुत जादा चेंज़ेस हो सकते है जो कि एक बड़ी सी लहर आएगी और disturbance create करेगी इस earth के present को फिर भी स्पेक्टर नहीं सुनता और इस पूरे past के जितना भी change करने की छेड़कानी करने की जौन ने जूरत की है उसको ठीक करने का काम स्पेक्टर करते हुए नजर आता है लेकिन जौन उसे रोकता है और कहता है अगर तुम रोक दोगे फिर से मैं मेरे जादू से create कर लूँगा जिसके वज़े से तुमारे उपर भी बहुत जादा आचे आ सकती है फिर स्पेक्टर राजी हो जाता है और वो जौन को कहता है कि ठीक है जौन तुम्हें पास्ट और फ्यूचर से खेलने के वज़े से हम eternity में तुम्हें कैद कर रहे हैं जो की है house of mystery के अंदर और हाँ बहुत सारे लोग भी तुमारे वहाँ पे मारने के लिए भेजे जौन उसके मजाक उड़ाता है और स्पेक्टर उसे एक चुटके से इस पूरे house of mystery के अंदर भेज देता है अब यह जो डीमन से यह जौन को कमोड से बाहर निकालते हैं और सारे लोग मिलके उसे खाने लगते हैं अब जौन फिर से उड़ चुका है उस घर के अंदर है कि मैं अभी truth जान चुका हूँ इस वज़े से यह ज़्यादा तर time नहीं रहा है कि मुझे समझना आए कि यह लोग कौन है तो यह लोग demons की तरह से उसे अभी नजर आ रहे हैं अब यह demons इसके उपर हमला कर देते हैं और मर जाता है फिर से वह उठता है फिर से यह demons उस प रोक नहीं पाता और कोई ना कोई demon उसे मार देता है फिर से यह loop अगें स्टार्ट हो जाता है जान कह रहा है कि मुझे ऐसा लगता था कि मैं यहां से बज सकता था लेकिन नहीं स्पेक्टर ने ऐसा जादू चलाया है कि मैं यहां से कभी निकली नहीं पाऊंगा और हर बार मुझे मरना भी पड़ेगा अब इस लूप में हमें कई कई तरीके देखने को मिलते हैं जिससे जान मर रहा है एक कई बार तो खुद के ही वे से मर जाता है कई कई बार खुद ही भागते दोड़ते मर जाता है कुछ कुछ टाइम पर उसे लगता है कि उसने सारे demons को मार दि अब बहुत टाइम गुजर चुका है और जान ऐसी तरह से मरते हुए नजर आता है फिर कुछ टाइम के बाद घर में एक भूकम सा आता है और भूकम से निकलता है एक पोर्टल और पोर्टल से निकलता है एक डीमन जो की soul earn करता है इस जान कॉंस्टन्टीन की एक्शल में जान ने स्कूल बेज दी थी तो वह किसी एक को ना बेशते हुए उसने तीन लोगों को बेज दी थी तो वहां पर एक एक करके वो तीनों लोग पधार जाते हैं और कहते हैं कि ठीक है मुझे पता है कि तुम्हें इटर्णिटी में भेज दिया गया है इस हाउस के अंदर जापर तुमारी आए दिन हत्या होती रहती है इस लूप के ही अंदर तुम कह दो लेकिन नहीं तुमारी सोल तो मुझे बेज दी गई है तो मैं उसे टॉर्चर करने का जिम्मा उठाता हूँ ऐसे ही करके वो तीनों लोग आ जाते हैं और एक एक करके जगड रहे हैं कि दिनों का नाम बता जाता है जो कि है बटरफ्लाइज रिटन्स और शाइट जहां यहां यह भी कहता है कि हां मैंने यह जानबुस्ट में किया था क्योंकि तुम तीनों आओ गया और यहां से मुझे छुड़ा दोगे इस वज़े से ही यह ट्रिक मैंने अपनाई थी अब ज जान जान आगे देखता है तो उसे स्पेक्टर दिखाई देता है जो स्पेक्टर उसे उठाता है और उसे कहता है कि मैंने तो तुमें इतरनिटी में भेज आ था तो तुम वहां से वापिस कैसे चले आए और रूल कैसे तो उमने ब्रेक किया जहाँ पर जॉन बोलता है कि ठीके मैं वापिस चला जाता हो लेकिन स्पेक्टर उसे जाने नहीं देता और उसे उठा लेता है अब जॉन ये कह रहा है कि तुमने मुझे ऐसे लूप में फसा दिया था जहाँ पर मुझे निकलना बहुत ही जादा पॉसिबल नहीं हो रहा था फिर पर मैं निकल आया क्योंकि तुमने मेरे ही दोस्तों को डीमन्स बना दिया और वो मुझे ही मार रहे है अब यहाँ पर स्पेक्टर का कहना एकदम ही सिंपल था कि भाई मुझे ऐसा लग रहा था कि ये जो तुमारे दोस्त है वो ही तुमारे साथ इटर्निटी में रहेंगे जहाँ पर तुमारा ड्रीम था इन दोस्तों के साथ रहने का जो कि एक endless perfect ड्रीम होता तुमारे लिए जहाँ पर तुम्हें लगता है कि तुम अनवर्दी हो happiness के लिए और तुमने जो पास्ट में गलतिया की है उसी वज़े से तुमने ये लूप चुना था जहाँ पर जौन कहता है कि हाँ ये तो सही है जो कि मैंने खुद नहीं किया है जहाँ पर वो कहता है कि मेरे दोस्तों को मैंने monster बना दिया है तो अब इसकी आखे खुल चुकी है जहाँ पर जौन उसे कहता है स्पेक्टर से कि ठीक है मुझे accept है सारी चीजे अब no more magic tricks जहाता है living thing universe जहाँ पर हम जैसे ही लोग रहते हैं उसे अभी अच्छा लगने लगता है कि हां मैं वह चीज देख रहा हूँ जो कि इस तरह से living thing है ये universe है पर स्पेक्टर कहता है कि तुम सेलफिश हो जौन जहाँ पर तुमने तुम्हारी जिम्मेदारी पर इस universe को बहुत स्पेक्टर ऐसा कुछ नहीं करता अधार हो उस लीविंघ लिविंड उकर करने लिए जान जहाँ जों से पर उस गजाता है। यह amazing shot रहा है जिसमें हमें actual में अलग-अलग loop देखने को मिलते है जो कि एक amazing बात हो जाती है बीच में थोड़े बहुत loops बोर होने लगते है तो उन्होंने बहुत सारी चीज़े और add कर दी है जिस तरह से आपने देखा भी होगा तो आपका क्या कहना है Constantine the house of mystery shot के बारे में वो नीचे कमेंट करके जरूर बता देना दोस्तों और DC और भी कई movies लाने वाला है future में जो कि DC animation movie universe से connected रहेगी जिस तरह से यह shot था तो आगे हमें कहानी जौन की पता चलीगी उस film में तो दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा वो नीचे कमेंट करके जरूर बता देना लाइक कर देना इस वीडियो को शेयर कर देना आपने दोस्तों के साथ क्योंकि आए दिन हम ऐसे इंट्रेस्टिंग और आमेजिंग कंटेंट्स आपके लिए लेके आते रहते हैं इस वज़े से आप इस चान को सब्सक्राइब भी कर देना और देखते रहे हैं मुविज इन